जय हिंद फ्रेंड्स, तो हम आपके लेकर आ चुके हैं वार्षिक परीक्षा 2024 विषय जीव विज्ञान कक्षा 11 का प्रश्न पत्र। अगर आप लोग UP Board Class 11 के जीव विज्ञान कक्षा 11 का प्रश्न पत्र देने जा रहे हैं तो ये क्वेश्चन पेपर आपकी एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं वो आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आपको एक एक क्वेश्चंस को अच्छे से समझना है और प्रॉपर उनको तैयार कर लेना है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो यहाँ पर हम लोग वार्षिक परीक्षा 2024 कक्षा 11 जीव विज्ञान का प्रश्न पत्र देखने वाले हैं। तो सबसे पहला हमारा खंड आ आता है, जिसमें हमसे बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे एक एक नंबर के। तो सबसे पहले हम लोग बहुविकल्पीय प्रश्नों को देखेंगे। जैसे पहला क्वेश्चन है, पादप जगत का सबसे बड़ा बीजांड पाया जाता है। तो पादप जगत का सबसे बड़ा बीजांड साइकस में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? साइकस में पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा, साइकस में। क्या हो जाएगा? साइकस में। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अरीय संवहन पूल मिलते हैं। अरीय संवहन पूल मिलते हैं तने में, मूल में, पत्ती में, इनमें से कोई नहीं। तो अरीय संवहन पूल मिलते हैं तो ये कहाँ मिलते हैं? मूल में मिलते हैं। कहाँ मिलते हैं? मूल में। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका बी वाला करेक्ट हो जाएगा। कौन सा करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन बी, मूल में। आप लोग वीडियो को 360 पी पर करके देखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट है, स्तनियों की सबसे छोटी अस्थि होती है। तो स्तनियों की सबसे छोटी हड्डी होती है एटलस, पटेला, स्टेपीज, इनकस। तो स्तनियों की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? स्टेपीज होती है। कौन सी होती है? स्टेपीज। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका सी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अनऑक्सी श्वसन में पी क्यू का मान होता है। तो अनऑक्सी श्वसन में पी क्यू का मान होता है जीरो दशमलव सात, जीरो दशमलव नौ, एक, अनंत। तो अनऑक्सी श्वसन में पी क्यू का मान कितना होता है? तो पी क्यू का मान होता है अनंत। कितना होता है? अनंत। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका डी वाला करेक्ट हो जाएगा, अनंत। नेक्स्ट है, यकृत में यूरिया निर्माण किसके द्वारा होता है? तो यकृत में यूरिया का निर्माण किसके द्वारा होता है? अनर्थीन चक्र द्वारा, नाइट्रोजन चक्र द्वारा, क्रेब्स चक्र द्वारा, ग्लाइकोलिसिस के द्वारा।
तो यकृत में यूरिया का निर्माण किसके द्वारा होता है? अनिर्थीन चक्र के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? अनिर्थीन चक्र के द्वारा होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा, अनिर्थीन चक्र। नेक्स्ट है, अस्थियों को परस्पर जोड़ने वाला ऊतक कहलाता है। तो अस्थियों को परस्पर जोड़ने वाला ऊतक कहलाता है संयोजी ऊतक, कंडरा, वसा ऊतक, स्नायु। तो अस्थियों को परस्पर जोड़ने वाला ऊतक क्या कहलाता है? स्नायु ऊतक कहलाता है। कैसा कहलाता है? स्नायु ऊतक कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका डी वाला करेक्ट हो जाएगा, स्नायु। नेक्स्ट है, विषम बीजाणुकता एवं कुंडलित पर्ण विन्यास किसमें पाया जाता है? ड्रायोप्टेरिक्स में, पाइनस में, साइकस में, फ्यूनेरिया में। तो इसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा, जिसका आंसर सबसे पहले आएगा और करेक्ट आएगा उसका मैं कमेंट पिन कर दूंगा, नहीं तो वीडियो के लास्ट में आपको इसका आंसर मैं खुद ही बता दूंगा। इसके बाद नेक्स्ट है, कौन सा हार्मोन वृषण द्वारा स्रावित होता है? प्रोजेस्ट्रॉन, टीएसएच, टेस्टोस्टेरोन, इंसुलिन। तो कौन सा हार्मोन वृषण द्वारा स्रावित होता है? टेस्टोस्टेरोन। कौन सा होता है? टेस्टोस्टेरोन। यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका सी वाला करेक्ट हो जाए। कौन सा करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, लैंगरहंस की द्वीपिकाएं पाई जाती हैं। तो लैंगरहंस की द्वीपिकाएं पाई जाती हैं मस्तिष्क में, प्लीहा में, अग्न्याशय में, अंडाशय में। तो लैंगरहंस की द्वीपिकाएं पाई जाती हैं, किसमें पाई जाती हैं? तो ये अग्न्याशय में पाई जाती, किसमें पाई जाती हैं? अग्न्याशय में पाई जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका सी वाला करेक्ट हो जाएगा, अग्न्याशय में। नेक्स्ट है, इंसुलिन का रासायनिक स्वभाव है। क्या क्वेश्चन है? इंसुलिन का रासायनिक स्वभाव है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, स्टेरॉइड, वसीय। तो इंसुलिन का रासायनिक स्वभाव क्या है? प्रोटीन है। क्या है? प्रोटीन है। यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका बी वाला करेक्ट हो जाएगा। कौन सा करेक्ट हो जाएगा? Option B. नेक्स्ट है, मिश्रित तंत्रिका है। क्या है? मिश्रित तंत्रिका है। ऑक्यूलोमोटर, फेशियल, ऑडिटरी, ऑल्फैक्टरी। तो यहाँ पर मिश्रित तंत्रिका कौन सी है? तो यहाँ पर मिश्रित तंत्रिका है फेशियल है। कौन सी है? फेशियल मिश्रित तंत्रिका है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका बी वाला करेक्ट हो जाएगा। कौन सा करेक्ट हो जाएगा? Option B. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेशी समन्वय किस भाग द्वारा होता है? तो पेशी समन्वय किस भाग द्वारा होता है? मेड्यूला, पोन्स, सेरेबलम, ध्रुव पिंड। तो यहाँ पर पेशी समन्वय किस भाग द्वारा होता है? तो ये होता है सेरेबलम बेलम के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? सेरेबेलम के द्वारा होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका सी वाला करेक्ट हो जाएगा। कौन सा करेक्ट हो जाएगा? Option C. नेक्स्ट है, कौन सी पेशियां श्रांति महसूस नहीं करती है, यानी कि थकती नहीं है? रेखित, आरेखित, हृदय, ऐच्छिक पेशियां। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? हृदय। क्या हो जाएगा? हृदय पेशियां, यानी कि हृदय पेशी जो है वो थकान महसूस नहीं करती हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका सी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, मानव में मुक्त पसलियां होती हैं। तो मानव में मुक्त पसलियां होती हैं दो जोड़ी, तीन जोड़ी, चार जोड़ी, छह जोड़ी। तो यहाँ पर मानव में मुक्त पेश पसलियां कितनी होती हैं? तो मानव में मुक्त पसलियां दो जोड़ी होती। कितनी होती हैं? दो जोड़ी होती हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, मूत्र का पीएच होता है। क्या है? मूत्र का पीएच होता है। तो यहाँ पर ऑप्शंस आपको दिए गए थे नौ, आठ, सात, छः। तो मूत्र का पीएच मान कितना होता है? सामान्यतः छः होता है। कितना होता है? छः। नेक्स्ट है, सबसे अधिक विषैला उत्सर्जी पदार्थ होता है। तो सबसे अधिक विषैला उत्सर्जी पदार्थ होता है C O two, carbon dioxide, urea, amino अम्ल, अमोनिया। तो सबसे अधिक विषैला उत्सर्जी पदार्थ कौन सा होता है? अमोनिया होता है। कौन सा होता है? अमोनिया होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका डी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, सामान्य नाड़ी दाब है। क्या है? सामान्य नाड़ी दाब है। अस्सी एम एम एफ जी, सौ एम एम एफ जी, एक सौ बीस एम एम एच जी और एक सौ पचास एम एम एच जी। तो यहाँ मान सामान्य नाड़ी दाब कितना होता है? एक सौ बीस एम एम एच जी होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका सी वाला करेक्ट हो जाएगा, एक सौ बीस एम एम एच जी। उसके बाद नेक्स्ट है, सामान्य डायस्टोल रक्तदाब होता है। तो सामान्य डायस्टोल रक्तदाब कितना होता है? तो ये होता है अस्सी एम एम एच जी। कितना होता है? अस्सी एम एम एच जी होता है। यानी कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, हीमोग्लोबिन द्वारा संवहित ऑक्सीजन का प्रतिशत होता है। तो हीमोग्लोबिन द्वारा संवहित ऑक्सीजन का प्रतिशत होता है, तो कितना प्रतिशत होता है? तो सत्तानवे प्रतिशत होता है। कितना होता है? सत्तानवे प्रतिशत होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका डी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक स्वस्थ मनुष्य एक मिनट में श्वास लेता है। तो एक स्वस्थ मनुष्य एक मिनट में श्वास लेता है दस से बारह बार, बीस से पच्चीस बार, बारह से सोलह बार, सोलह से बीस बार। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? सोलह से बीस बार एक स्वस्थ मनुष्य सांस लेता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका डी वाला करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद खंड खा आता है, जिसमें हमको प्रश्न देखने को मिलते हैं। लिखित टाइप के प्राणियों के नामकरण की द्विनाम पद्धति क्या है? लाल तथा भूरे शैवाल में चार अंतर लिखिए। वाष्पोत्सर्जन रोकने के कौन से हार्मोन सहायक होता है? किसी न्यूक्लियोटाइड का संरचनात्मक सूत्र लिखिए। डीएनए एवं आरएनए में चार अंतर लिखिए। इसके बाद तीसरे का का क्वेश्चन है, रुधिर तथा लसिका में अंतर लिखिए, विनिमय पर टिप्पणी लिखिए, चयापचय क्षमता को परिभाषित परिभाषा दीजिए तो और इसका महत्व बताइए, माइटोकॉन्ड्रिया की संरचना तथा कार्य का वर्णन करें, पादप हार्मोन का महत्व बताइए। यहाँ पर ये आपके तीन तीन नंबर के ऊपर वाले दो दो नंबर के, ये भी आपके तीन तीन नंबर में चौथे क्वेश्चन में पादप हार्मोन का महत्व बताइए, सी थ्री व सी फोर पथ में अंतर लिखिए, हृदयपात, कोरोनरी धमनी रोग एवं पेरिकार्डियाइटिस पर टिप्पणी कीजिए। इसके बाद है निम्नलिखित प्रश्नों को समझाइए। कैम पौधों पर टिप्पणी लिखिए। प्लाज्मोडेस्मेटा का मुख्य कार्य क्या है? ऊतकों में गैसीय विनिमय का वर्णन करें अथवा शैवाल तथा जिम्नोस्पर्म के आर्थिक महत्व पर टिप्पणी लिखिए। तो यहाँ पर क्या करना है, इन दोनों में से और और अथवा जहाँ पर लिखा हुआ है वहाँ पर आपको दोनों में से कोई एक क्वेश्चन करना है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर सेवन, जीवन के तीन डोमेन क्या हैं, इनकी तुलना कीजिए अथवा अर्धसूत्री विभाजन की विभिन्न अवस्थाओं को नामांकित चित्र द्वारा प्रदर्शित कीजिए। समसूत्री तथा अर्धसूत्री विभाजन में अंतर लिखें। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट है, एड्रिनल कॉर्टेक्स द्वारा स्रावित हार्मोन तथा उनके कार्यों का उल्लेख कीजिए अथवा तंत्रिका में तंत्रिका आवेग की उत्पत्ति तथा इसके संचरण की विधि का वर्णन कीजिए। यहाँ पर पाँच पाँच नंबर के आपको दो दो क्वेश्चंस दिए गए हैं, उनमें से आपको कोई एक क्वेश्चन करना है जो आपको दोनों में से आता हो। इस प्रकार आपका क्लास इलेवंथ का फिजिक्स का क्वेश्चन पेपर हो जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।